हेलो फ्रेंड्स, जय बद्री विशाल। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे चैनल Sparky Shraddha में। तो फ्रेंड्स, देखकर तो लग ही रहा होगा कि आज हमारे यहाँ क्या बनने वाला है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, आज हमारे यहाँ अरबी के पत्ते का आ, हमारी तरफ तो sohina बोलते हैं, आप लोग बताइएगा कि आप लोगों की तरफ क्या बोला जाता है। तो वही दो गड्ढे में ये अरबी के पत्ते लेकर आई हूँ और इसका ये जो पीछे वाला भाग है उसे काट ले रही हूँ। और हमारा तो एक गड्ढे में ही हो जाता, लेकिन आजकल ख़राब भी बहुत सारे निकल जाते हैं, तो छांट वाट के फिर वो एक ही गड्ढी हो जाते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं ना, ये बेकार से वाले निकल रहे हैं, तो वही मैं साथ साथ में पीछे वाला जो कड़ा वाला है ये काट रही हूँ और इसे छांटती हुई भी जा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने छांट के और पीछे का ये जो कड़ा वाला है वो कट करके मैंने निकाल दिया है और इसे मैंने धुल कर ले आई हूँ और पानी में भिगो के मैंने इसे रख दिया है। इधर कल मैं रात में ही मैंने एक कटोरी चने की दाल और आधी कटोरी उड़द की दाल मैंने सोक करने को रख दिया हुआ था। इस समय ये पूरी तरीके से भीग चुका है। अब इसे हम पीसेंगे और ये अब हमने इसे पीस लिया है। दरदरा ही पीसना है, बहुत ज़्यादा एकदम महीन नहीं करना है। इसमें फ्रेंड्स मैंने जीरा और लाल मिर्च, दो लाल मिर्च और पाँच लहसुन की कलियाँ और हाँ ओनली जीरा, लाल मिर्च और पाँच लहसुन की कलियाँ मैंने इसमें डाल के पीसा था। तो अब इसे अच्छे से फेंट लेना है और इसमें नमक डाल देना है और इसके बाद में हमें हींग डाल देना है और उसके बाद फिर हमें अच्छे से इसे मिला लेना है। एक बड़ी सी थाली लेना है और सबसे बड़ी वाली जो पत्ती होती है सबसे नीचे उसको रखना है और उस पर उस बिछा के और इसी तरीके से दाल को पूरे पत्ते पर फैलाते जाना है। एक पत्ते पर पूरी तरीके से फैलाने के बाद में फिर दूसरा पत्ता उसके ऊपर डालते हैं। इसी तरीके से सारे पत्ते पे तीन चार का लेयर बना सकते हैं, उससे ज़्यादा का मत करिएगा वरना फिर ये बहुत ज़्यादा मोटा फिर बनकर तैयार होता है। तो यहाँ पर इसी तरीके से मैं ये हमने तीसरी पत्ती डाली है। सबसे पहले जो नीचे वाला रहता है वो बड़ा पत्ता रहता है, उसके बाद में उससे छोटा पत्ता, ऐसे ऐसे करके, या फिर उसके बराबर का पत्ता हो तो चलता है, लेकिन छोट एक बड़ा उसके बाद फिर छोटा फिर बड़ा, ऐसे नहीं करना है। तो यहाँ पर ये देख रहे हैं, यहाँ पर मैं चौथा लेयर का मैंने किया है। ये थोड़ा मो, मेरा मोटा भी बन गया था। आप इससे पतला भी बनाना चाहें तो आप कर सकते हैं। दाल यहाँ पे अच्छे से करना है ताकि ये फिर अच्छा लगता है। ये जब बनने के बाद में बहुत अच्छा लगता है, वरना फिर पत्ती का ही सिर्फ स्वाद आता है। उसके बाद में इसके दोनों किनारे की तरफ इसको ऐसे मोड़ लेना है और उसके ऊपर फिर से ये दाल लगा देना है ताकि ये अच्छे से चिपके। फिर आगे की तरफ से इसे ऐसे गोल गोल करते हुए इसको मोड़ते हुए जाना है और ये यहाँ पे ये ऐसे बन जाएगा। फिर इसको चिपकाने के लिए और इस, इसी तरीके से इसके दोनों किनारे की तरफ दाल लगा देते हैं। ये चार लेयर का बना है तो आप देख रहे हैं कि थोड़ा मोटा बन गया। आप चाहें तो यहाँ पर तीन लेयर का भी भी कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से अब हमें दूसरे वाला भी ऐसे ही हमें तैयार करना है। दाल की मात्रा अच्छे से यहाँ पे लगाते हुए जाना है, क्योंकि फिर जब दाल कम रहता है तो स्वाद इतना अच्छा नहीं आ पाता है। तो यहाँ पर मैं अच्छे से दाल यहाँ पर पत्तों पर लगा रही हूँ। लेयर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना मोटा और पतला कर सकते हैं। सेम ऐसे ही इसके दोनों किनारे पकड़ने हैं और दाल किनारे किनारे लगाने हैं और इसके बाद में ऐसे मोड़ते हुए कर देना है और दोनों साइड में भी हमें दाल लगा देना है। इस प्रकार ये देख रहे हैं हमारा दो यहाँ गड्डी बनके ये मेरा तैयार हो गया है। फिर हमें गैस पे एक भगोने में पानी चढ़ा देना है, आधा भगोना पानी कम से कम हो, और इसके बाद में हमें इसे ढक के रख देना है जब तक ये उबलने लगे ना लगे। गैस का फ्लेम हमें हाई करके रख देना है ताकि ये जल्दी उबलने लगे। यहाँ पर ये देख रहे हैं कि अब यहाँ पर मेरा हाँ, पानी बॉयल हो रहा है, अच्छे से हमें इसमें भाप बन रहा है। अब इसके बाद में वो जाली जाली वाली जो थाली होती है उसके ऊपर रख देना है, ऑयलिंग करके रखना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं हमने ऑयलिंग कर दिया है। अब इसके ऊपर वो जो अरबी के पत्तों वाली जो गड्डी है उसको हमें रखते जाना है। यहाँ हमने तीन गड्डियाँ बना ली हुई थी और यहाँ पर इसको रख देना है।
इसके बाद में इसे थाली में ढक देना है, गैस का फ्लेम हाई करके ही। इसके ऊपर आप चाहें तो कोई भारी चीज़ भी रख सकते हैं, जिससे कि भाप आसानी से निकलने ना पाए। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ना कि ये बहुत अच्छे से बिल्कुल पक गया है, पर इसको देखना ही होता है कि मतलब ये पक गया है नहीं तो इसके लिए मैं एक कांटे का ले रही हूँ और इसके अंदर डाल के देख रही हूँ कि उसमें अगर ये आसानी से चला जाता है तो इसका मतलब कि ये पक गया है, और अगर टाइम ले रहा है दिया दिक्कत हो रही, फंस रहा है तो इसका मतलब ये नहीं पक रहा, पका है। तो यहाँ पर ये देख रहे हैं अच्छे से पक गया है और दाल भी नहीं लग रहा है तो इसका मतलब ये अच्छे से पक गया है। अब इसे हम फिर से ढक के रख देंगे। इसे आप ठंडा होने के लिए फ्रिज में भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने फ्रिज में डाल दिया हुआ था तो ये बहुत जल्दी से ठंडा हो गया। और आप इस, इसे हम कट करेंगे। पतला पतला ही इसे कट करना है हमें। आप चाहें तो मोटा भी कट कर सकते हैं, लेकिन पतला कट करने पर ये कुरकुरा बनता है। तो फ्रेंड्स ये जो दाल जिस, जिसको मैंने लपेटते समय लगाया था, उसे मैंने थोड़ा बचा लिया हुआ था। तो इस दाल में मैंने हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और लहसुन का पेस्ट मैंने डाला है और इसे अच्छे से हमें मिला लेना है। अब कट किए हुए arbi ke patte के ये जो sohina है, इसको हमें इसके ऊपर में फैलाते हुए लगाते जाना है। ऊपर और नीचे दोनों साइड में लगाते हुए जाना है। बहुत अच्छा से लगा देना है ताकि एक लेयर सा बन जाए उसके ऊपर। इसी तरीके से बाकी इसमें भी लगा लेना है। फ्रेंड्स, अब अब हमें तवे पर सरसों का तेल डाल के गरम करना है और उसके बाद में ये sohina डालते जाना है उसके ऊपर। तेल गरम हो जाए तभी डालना है, वरना फिर वो कच्चेपन का स्वाद आएगा सरसों के तेल का। साथ ही तवे को हिलाते जाना है कि सारे में ही तेल फैल जाए। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप बनाइएगा, ये बहुत अच्छा लगता है। ये पहले तो दूसरे तरीके से बनता था, मेरी मम्मी जो बनाती थी वो दूसरे तरीके से बनाती थी, पर मैंने इस तरीके से जब से बनाना स्टार्ट किया तब से बहुत अच्छा लगता है ये। और इसे तो मेरे घर में सभी लोग खाते हैं, मेरा बेटा भी बहुत चाव से इसे पसंद करता है। और ऐसे इसको उलट पुलट के इसको, चूँकि ये इसको हम लोग स्टीम कर ही रखा है तो फिर ये पक ही चुका है तो मीडियम टू हाई फ्लेम ही रखना है इसमें और इसको बस लाल कर ही करना है। तो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिएगा और हाँ ये भी बताइएगा कि आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं ना कि ये लाल भी हो रहा है, ये वीडियो में उतना क्लियर नहीं आ रहा है, पर हमारा जो तवे में हमें दिख रहा है वो काफ़ी रेड हो चुका है। तो अब ये ऐसे पलटते हुए हमें सारे ही रेड कर लेने हैं। अभी ये सोहिना मेरा पूरी तरीके से रेडी हो चुका है और तब तक इसे उलटते पुलटते रहना है कि जब तक ये लाल ना हो जाए, और लाल होने पर ये आराम से कुरकुरा हो ही जाता है। तो फ्रेंड्स, अब ये हमारा तैयार है और इसे हम उतार ले रहे हैं। अब फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं ना, अब ये क्लियर पिक यहाँ पर आई हुई है, तो आप ये देख रहे हैं, ये देखिए कितना अच्छा बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा कि किस तरीके से, जिस तरीके से आप पहले बनाते थे उसमें और इसमें थोड़ा अंतर है या नहीं है, ये ज़रूर बताइएगा। और ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। Okay friends, thanks for watching.